गुड मॉर्निंग। आज है एट September, तो चलिए देखते हैं आज का current affairs. सबसे पहले वीडियो में होता है होमवर्क और फिर होता है एट क्वेश्चंस। तो होमवर्क था कांडला पोर्ट ऑफ गुजरात का नया नाम क्या है? तो new name of Kandla port क्या है? दीनदयाल कांडला पोर्ट। ध्यान रखें, दीनदयाल कांडला पोर्ट। कांडला पोर्ट गुजरात का एक बहुत ही इंपॉर्टेंट पोर्ट है जो कि यहाँ पे स्थित है। आगे देखते हैं current affairs. आपका बहुत स्वागत है। Question number one, which Indian biologist has been given the Behler turtle conservation award recently? किस इंडियन बायोलॉजिस्ट को बेहलर टर्टल कंजर्वेशन अवार्ड दिया गया है? ये अवार्ड नोबेल प्राइज़ कहा जाता है कंजर्वेशन के लिए, और ये अवार्ड दिया गया है शैलेंद्र सिंह को। देखते हैं थोड़ा इसके बारे में। देखिए, Behler turtle conservation award start हुआ था 2006 में। ये एक इंटरनेशनल अवार्ड है और ये दिया जाता है टॉर्टॉइज और टर्टल के कंजर्वेशन के लिए, और ये अवार्ड दिया गया है इंडियन बायोलॉजिस्ट, ठीक है, और इसे नोबेल प्राइज़ भी कहा जाता है। एक बहुत ही इंपॉर्टेंट सवाल जो मेरे माइंड में आया अभी कि टर्टल और टॉर्टॉइज में क्या डिफरेंस है, अगर आपको पता है तो कमेंट बॉक्स में लिखें, ऐसे मैं आगे बताती हूँ। देखिए, ये हैं शैलेंद्र सिंह जिनको ये अवार्ड दिया गया है और ये दिया गया है कंजर्वेशन ऑफ टर्टल के लिए। टर्टल और टॉर्टॉइज में क्या डिफरेंस है? तो टर्टल जो होता है वो एक्चुअली में दिन भर लैंड और वाटर दोनों प्लेस पे रहता है, लेकिन वो रात हमेशा वाटर पे गुजारता है। लेकिन जो टॉर्टॉइज होता है वो अपनी रात लैंड पे गुजारता है, यानी कि टॉर्टॉइज जो है वो लैंड एनिमल है और टर्टल जो है वो वाटर एनिमल है। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। अच्छा, एक और इम्पॉर्टेंट बात, इसका आईयूसीएन लिस्ट में क्या है? रेड लिस्ट निकालता है आईयूसीएन, तो उसमें इसका प्लेस क्या है? तो ये एक्चुअली में क्रिटिकली इंडेंजर्ड आता है, ध्यान रखें। क्वेश्चन नंबर टू पे आते हैं। इंडिया ने एक एग्रीमेंट साइन किया है ताकि एशिया में ग्रीन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट पे काम कर सके। ये एग्रीमेंट साइन किया गया है किस कंट्री के साथ और इसका अमाउंट है 1.2 बिलियन पैकेज। तो ये साइन किया गया है यूके के साथ, यूनाइटेड किंगडम के साथ। देखिए, इंडिया और यूके ने साइन किया है ये एग्रीमेंट ताकि ग्रीन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट एशिया में लाया जा सके और साथ में काम किया जाए। ये बहुत ही इम्पोर्टेंट मीट हुआ है अभी हाल में, जिसमें निर्मला सीतारमन और यूके चांसलर ऋषि सुनक ने अनाउंस किया है कि क्लाइमेट चेंज और इन्वेस्टमेंट को बूस्ट किया जाए इंडिया में और ग्रीन डेवलपमेंट प्रोजेक्ट्स पे काम किया जाए। इस पूरे प्रोजेक्ट का नाम है क्लाइमेट फिनांस लीडरशिप इनिशिएटिव।
क्वेश्चन नंबर थ्री पे आते हैं। Which state government has launch Watan Prem Yojana? Watan Prem Yojana किसने स्टार्ट की है? तो वो राज्य है गुजरात। देखिए, गुजरात में एक बहुत ही इम्पोर्टेंट प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है वतन प्रेम स्कीम। जी हाँ, वतन से अगर आप प्रेम करते हो तो वतन के लिए आप क्या करोगे, इन्वेस्टमेंट भी करोगे अपने मदरलैंड पे, और इसीलिए ये प्रोग्राम स्टार्ट किया गया है। ये पब्लिक प्राइवेट पार्टनरशिप है जिसमें गवर्नमेंट फोर्टी परसेंट इन्वेस्ट करेगी और सिक्सटी परसेंट जो है वो पब्लिक इन्वेस्ट करेंगे। ऐसे भी गुजरात जो है वो बिजनेस हब माना जाता है और वहाँ पे लोग काफ़ी बिजनेसमैन हैं, तो इसीलिए ये नया स्कीम भी स्टार्ट किया गया है जिसका नाम है वतन प्रेम स्कीम। इसके अंतर्गत गुजरात हंड्रेड करोड़ रुपीस खर्च कर रहा है। क्वेश्चन नंबर फोर पे आते हैं। India's first dugong conservation is plan to establish at. देखिए, डोगोंग एक एनिमल है और उसके कंजर्वेशन के लिए भारत में पहली बार एक प्लांट प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है। कहाँ ये स्टार्ट किया गया है? तमिलनाडु में। तमिलनाडु में गल्फ ऑफ मन्नार जो कि कहाँ है? तमिलनाडु और श्रीलंका के बीच में, वहाँ पे ये प्लांट प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है जिसमें डुगोंग, जिसको सी काउ भी कहा जाता है, ठीक है, एक टाइप की एनिमल है जो कि एक्चुअली ये हर्बीवोरस एनिमल है और ये एनिमल मराइन यानी वाटर में रहता है और इसको कंजर्वेशन करने के लिए ये पूरा प्रोजेक्ट स्टार्ट किया गया है पहली बार तमिलनाडु में। देखिए, इसका आईयूसीएन लिस्ट में क्या है, रेड लिस्ट में इसकी कैटेगरी, तो ध्यान रखें ये जो है ये वल्नरेबल कैटेगरी में आता है और इसका नाम सी काउ भी कहा जाता है इसे, और ये पूरी तरह से हर्बीवोरस है। जनरली जो मेराइन एनिमल्स हैं वो हर्बीवोरस नहीं है, लेकिन ये कम्प्लीटली हर्बीवोरस एनिमल है। क्वेश्चन नंबर फाइव पे आते हैं। Which state government has appointed Lovlina Borgohain as the brand ambassador of Samagra Shiksha Abhiyan? किस राज्य सरकार ने लोवीना बोरगोहेन को ब्रांड एम्बेसडर सेलेक्ट किया है समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत? तो वो राज्य है आसाम। जी हाँ, लोवीना बोरगोहेन तो आसाम से ही बिलोंग करती हैं और ये कौन है? ये बॉक्सर है जिन्होंने अभी हाल में टोक्यो ओलंपिक में ब्रॉन्ज मेडल जीता है और इनको बनाया जा रहा है ब्रांड एम्बेसडर आसाम सरकार के द्वारा समग्र शिक्षा अभियान के लिए। समग्र शिक्षा अभियान के अंतर्गत इन्होंने बताया कि डिजिटल एजुकेशन पे फोकस किया जाएगा।
क्वेश्चन नंबर सिक्स पे आते हैं। Who has hosted the Indian flag in closing ceremony of Tokyo Para Olympic? Fifth September को टोक्यो पैरा ओलंपिक की समाप्ति हो गई और इसकी क्लोजिंग सेरेमनी थी जिसमें कौन थे जिन्होंने हमारे झंडे को पकड़ा, तो वो हैं अवनी लखेरा। अवनी लखेरा जो राजस्थान से बिलोंग करती हैं और इन्होंने दो मेडल जीता है। अवनी लखेरा शूटिंग से बिलोंग करती हैं और इस बार का टोक्यो पैरा ओलंपिक का थीम क्या है? हारमोनियस कोकोफोनी। इसका मतलब होता है all kind of striking difference coexistence, यानी कि डिफरेंट डिफरेंट जो डिफरेंस है उसके होने के बावजूद भी यहाँ पे सब आते हैं और साथ में खेलते हैं। चलिए क्वेश्चन नंबर सेवन पे आते हैं। Which Indian become the vice president of Asian Squash Federation? Asian Squash Federation के वाइस प्रेसिडेंट किसे बनाया गया है? जी हाँ, साइरस पोंचा को। देखिए साइरस पोंचा हैं स्क्वैश एशियन फेडरेशन के वाइस प्रेसिडेंट। एक इंडियन है तो नाम इम्पोर्टेंट हो जाता है। स्क्वैश क्या है? ये एक बैडमिंटन की तरह गेम है जिसमें एक क्लोज रूम होता है और प्लेयर इसमें टू भी खेल सकते हैं और फोर भी खेल सकते हैं। इसमें डिफरेंस क्या होता है कि इसमें रबर बॉल के साथ खेला जाता है ये, ठीक है, कॉर्क नहीं होता, इसमें रबर बॉल होते हैं, तो ध्यान रखें स्क्वैश। क्वेश्चन नंबर एट पे आते हैं। Who has appointed as India Sherpa in G twenty summit? India के सरपा किसको सिलेक्ट किया गया है जी ट्वेंटी समिट में? तो वो बनाए गए हैं पीयूष गोयल। पीयूष गोयल कौन है? हाँ, यूनियन मिनिस्टर हैं। ये union minister of commerce and industry, consumer affair, food and public distribution और यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल भी है। तो इनको तीन डिपार्टमेंट दिया गया है, ध्यान रखें, union minister of commerce, union minister of consumer affair और यूनियन मिनिस्टर ऑफ टेक्सटाइल। और इनको बनाया जा रहा है सरपा। अब ये सरपा क्या होता है? जी ट्वेंटी और जी सेवन समिट में सरपा वर्ड यूज़ किया जाता है। सरपा वर्ड का मतलब होता है सरपा पर्सनल रिप्रेजेंटेटिव होते हैं जो समिट के पहले पूरे प्रपोजल को ड्राफ्ट करते हैं और ये डिसाइड करते हैं कि वहाँ पे किस किस टॉपिक पे क्या डिस्कशन होगा। तो एक पूरा प्लान वे होता है और इसीलिए सरपा सेलेक्ट किया जाता है। और इंडिया के सरपा कौन है? जी हाँ, पीयूष गोयल। चलिए देखते हैं आज का सवाल। What is the ranking of India in Tokyo Olympic 2021? देखिए टोक्यो पारा ओलंपिक में तो इंडिया की रैंकिंग आई है 24 और आपको बताना है कि टोक्यो ओलंपिक में इंडिया की क्या रैंकिंग है। What is the ranking of India in Tokyo Olympic? इसका आंसर जल्दी से कमेंट बॉक्स में दें और वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दें, शेयर कर दें और चैनल को भी सब्सक्राइब कर लें। Thank you.